बिहार में मौसम का मिज़ाज बदला हुआ है राज्य के विभिन इलाकों में बारिश की वज़े से जलजीवन अस्तव्यस्त है स्थिती अभी और बिगड़ने के आसार हैं राज्य के 11 जिलों के लिए शनीवार को भारी बारिश की आशंका देखते हुए रेड अलर्ट जार किया गया है प्रशासनी का धिकारियों को सतर्क रहने के निर्देश दिये गए हैं बिहार में बारिश की मूसला धार मार 14 जिलों में भारी बारिश का अलट 72 घंटे तक भारी से बहुत भारी बारिश की आशंका बिहार में पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश जारी मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दो दिन 14 जिलों के लिए मुसीबत साबित हो सकती हैं प्रचंड बारिश की अशंका को देखते हुए राज्जी के 14 जिलों में रेड डरलर जारी किया गया है मौसम विभाग के अनुसार समुद्रित तटके साइकलोनिक शर्कुलेशन के कारण ऐसा हो रहा है पुर्वानुमान के अनुसार 14 जिलों में 21 सेंटीमीटर तक बारिश हो सकती भारी बारिश की आशंका को देखते हुए 27 सितंबर को ओरेंज वार्निंग 28 सितंबर को रेड वार्निंग और 29 सितंबर को ओरेंज वार्निंग घोशित कर दी गई अगले तीन दिन तक 27, 28, 29 ये तीन दिन भारी बरसा हो सकती है वो बिहार के कुछ एक जिले हैं जहां भारी बरसा हो सकती है बेट इससे बहुत ज़्यादा घवरानी की जरूरत नहीं है ये नॉर्मल भारी बरसा है भारतिया मौसम विज्ञान केंदर ने अपने अलाट में कहा है कि पश्मी चमपारन, पुर्वी चमपारन, सीता मढ़ी, मध्वनी, मजभफरपुर, गोपाल गंज, दर्भंगा, सुपाल, समस्तिपुर, अररिया, सहर्सा, मध्यपुरा और किशनगिन जिलों के एक या दो स्थानों पर 21 सेंटीमीटर से भियादिक बारिश हो सकती है वहीं पुर्णिया, कटिहार, वैशाली, बाका, भागलपुर, बकसर और भोजपुर जिलों में 12 से 20 सेंटीमीटर वर्षा की संभावना है तो मुंगेर, जमुई, नारंदा, जहानाबाद, गया, और अंगाबाद, रोतास, भभुआ, अरवल, शेकपुरा, बेगुसराय और लखिसराय जिलों में 28 सेंटीमीटर को 7 से 11 सेंटीमीटर तक बारिश एक दिन में हो सकती है बारिश के दोरान हवा की गती समाने से अधिक रह सकती है, जानमाल का खत्रा नहीं हो, इसके लिए लोगों को सावधानी के साथ घर से बाहर जाने की सलाह दी गई हाल के दिनों में बारिश को लेकर ये एक बड़ा अलर्ट, इसलिए सावधान रही है, सुरक्षित रही है पत्ना से नुजीत के साथ बिर रिपोर्ट, जी मीडिया